आज हम पढ़ने वाले हैं अध्याय दो विलयन, lecture फर्स्ट है कक्षा बारहवीं का। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे इसमें विलयन की परिभाषा, विलेय की परिभाषा, विलायक की परिभाषा, तीनों चीज हम जानेंगे, उदाहरण के साथ जानेंगे और आसान से आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले विलयन की परिभाषा। आपने बचपन में ऐसा पढ़ा होगा कि जब हम दो चीजों को मिक्स करते हैं और जो हमें मिलता है वो विलयन कहलाता है, ऐसा कुछ आपने पढ़ा होगा। तो हम परिभाषा देख लेते हैं। परिभाषा क्या है? परिभाषा है दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। देखो यहाँ पे एक वर्ड आया है समांगी मिश्रण, इसका मीनिंग क्या है? अगर आप ये वर्ड यूज नहीं करोगे समांगी मिश्रण तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। देखिए मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ समांगी मिश्रण का मतलब क्या होता है। हमें इसकी परिभाषा जानना उतना आईएमपी नहीं है, हमें इसको समझना आईएमपी है। अब देखिए, मान के चलिए आपके हाथ में शक्कर है और पानी है। अब आपने क्या किया कि शक्कर को पानी में घोल दिया, ठीक है, घोल दिया। फिर आपने क्या किया कि फिर आपके हाथ में मिट्टी है और पानी है, तो आपने मिट्टी को पानी में घोल दिया, ठीक है। दो केस हैं, एक कौन सा केस है शक्कर वाला और दूसरा है मिट्टी वाला। तो जो शक्कर आपने पानी में घोली हुई है आप उसको अच्छी तरीके से घोल दो। अब आप क्या करो, आप चम्मच लो, चम्मच से आप थोड़ा सा चेक करो कि जो पानी है, जो आपने शक्कर को पानी में घोला है, जो विलयन है, कहने का मतलब, अगर आप उसको चेक करोगे तो मीठा रहेगा क्योंकि आपने शक्कर घोली है। अब आप क्या करो, आपने अभी ऊपर से चेक किया था, अब उस चम्मच को आप नीचे तक ले जाओ और फिर चेक करो, तब भी क्या रहेगा, तब भी उतना ही मीठा रहेगा जितना मीठा पहले था। क्या स्वाद बदलेगा? नहीं बदलेगा। क्यों? क्योंकि जो शक्कर है, शक्कर अच्छी तरह से उसमें घुली हुई है। चाहे आप नीचे से चेक कर लो, चाहे आप बीच से चेक कर लो, चाहे आप ऊपर से चेक कर लो, आप कहीं से भी चेक कर लो, जो स्वाद पहले था वही स्वाद आपको बाद में मिलेगा। अब लेकिन जो दूसरा केस है, दूसरा केस में क्या है कि आपने मिट्टी ली और मिट्टी को कहाँ घोल दिया, पानी में। तो जो ऊपर रहेगा लेयर, तो ऊपर क्या रहेगा, मिट्टी कम रहेगी। जैसे जैसे आप नीचे जाओगे मिट्टी की मात्रा क्या रहेगी, बढ़ती जाएगी। तो जो मिट्टी वाला केस है वो है विषमांगी, ठीक है, और जो शक्कर वाला है वो क्या है, समांगी। तो इसीलिए हमने यहाँ पे यूज किया है दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण विलयन कहलाता है, ठीक है, या समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं, विलयन कहते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमने यहाँ पे जो समांगी वर्ड है, समांगी मिश्रण, वो क्यों यूज किया, ठीक है, कंफर्म। चलो ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ जो विलयन है वो कितने घटक से मिलके बना होता है। विलयन दो घटकों से मिलके बना होता है, पहला विलेय और दूसरा विलायक। अब मैं आपको बता दूं जो विलेय है और विलायक है, कैसे हम पहचानेंगे कि कौन विलेय है और कौन विलायक है, तो मैं आपको बताऊं। देखिए आपके हाथ में शक्कर है और आपके हाथ में क्या है, पानी है। तो आपने क्या किया कि शक्कर को पानी में घोल दिया।
आपने किसको घोला? शक्कर को। तो शक्कर क्या हो गई? विलेय। किसमें घोला? पानी में। तो पानी क्या हो गया? पानी क्या हो गया? विलायक, ठीक है। अब जो हमें मिला, जब हमने दोनों को मिक्स किया, उसके बाद जो हमें मिला वो क्या है? विलयन है। देखो मैं आपको बताता हूँ, लिख के बता देता हूँ कि देखो ये शक्कर है, ठीक है, और यहाँ पानी है। आपने क्या किया, जो शक्कर है, शक्कर क्या है? विलेय, क्यों आप इसको घोल रहे हैं, और ये क्या है? विलायक। पानी क्या है? विलायक। जैसे ही आप इसको घोल दोगे तो विलायक किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? विलयन में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? विलयन में। इतना आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखो दूसरे प्रकार से भी हम पहचान सकते हैं, जो क्वांटिटी में ज्यादा हो, ठीक है, जिसकी मात्रा ज्यादा हो वो क्या है? विलायक, और जिसकी मात्रा कम हो वो क्या है? विलेय, ठीक है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि 10 ग्राम शक्कर है, ठीक है, और 2 ग्राम पानी आ, आ, आप उसको घोलोगे तो घुल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ लेना, ठीक है। इसके बाद क्या है? विलेय। विलेय क्या होता है कि वह घटक जो विलयन में कम मात्रा में उपस्थित होता है विलेय कहलाता है। नेक्स्ट है विलायक। विलायक क्या है? सामान्यतः वह घटक जो विलयन में अधिक मात्रा में उपस्थित होता है विलायक कहलाता है। आपको ये डेफिनेशन क्लियर हो चुकी होंगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, जो विलयन और विलायक होते हैं उनकी जो भौतिक अवस्था होती है वो समान होती है। भौतिक अवस्था मतलब ठोस, द्रव, गैस। देखिए जो पानी था पहले किसमें था? द्रव अवस्था में था। अब मैंने पानी में शक्कर घोल दी, अब किस अवस्था में? अब भी वो किसमें है? द्रव अवस्था में। तो कहने का मतलब यही है कि जो विलयन होता है और जो विलायक होता है उसकी स्थिति, जो भौतिक अवस्था है वो हमेशा क्या होती है? समान होती है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट देख लेते हैं कि जब विलयन में दो रासायनिक पदार्थ होते हैं तो विलयन द्विअंगी कहलाता है। इसी तरह जब विलयन में तीन पदार्थ होते हैं तो वो कौन सा होता है? त्रिअंगी, और चार पदार्थ होंगे तो चतुरंगी विलयन कहलाता है, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट पर, विलयन के गुण। विलयन के कुछ गुण होते हैं, क्या है? पहला गुण देख लेते हैं कि जो विलयन में एक ही अवस्था होती है, अर्थात यह एकल अवस्था तंत्र है, ठीक है। विलयन की एक ही अवस्था है। विलयन पूर्ण रूप से एक समान होता है, इसलिए इसके गुण घनत्व, अपवर्तनांक आदि समान होते हैं। मतलब जो विलयन है वो हमेशा पूर्ण रूप से एक समान होगा, तो उसके जो गुण रहेंगे, घनत्व हो गया, अपवर्तनांक हो गया, हमेशा समान होंगे, ठीक है। इसके बाद विलयन के घटकों को भौतिक तरीकों द्वारा आसानी से पृथक नहीं किया जा सकता। कहने का मतलब है कि मान के चलो आपके पास जो शक्कर है और आपके पास पानी है, आपने क्या किया, शक्कर को पानी में डाल दिया, अब शक्कर घुल गई। अगर आप सोचो कि हम खुद ऐसे ही नॉर्मल मेथड से अलग कर दें, शक्कर अलग हो जाए और पानी अलग हो जाए, तो ऐसा क्या है, इम्पॉसिबल है। ठीक है, इसके लिए आपको विशिष्ट विधियों की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसमें यही लिखा है कि जो विलयन के घटकों को भौतिकीय तरीकों द्वारा आसानी से पृथक नहीं किया जा सकता। इसके बाद हम
दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ फिलो ऐप। फिलो ऐप पर आप अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचकर या फिर आप उसको टाइप कर कर सॉल्यूशन 60 सेकंड के अंदर पा सकते हैं। इसमें जैसे ही आप फ़ोटो क्लिक करेंगे या फिर आप क्वेश्चन को टाइप करेंगे, उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कौन सा सब्जेक्ट है, आपको सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सब कैटेगरी मतलब कौन सा चैप्टर है उसको सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको कनेक्ट अ ट्यूटर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इतना काम करोगे उसके बाद आपसे कोई टीचर कनेक्ट हो जाएगा और आपका जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको डिटेल में देगा। अगर आप क्लास सिक्स से ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, आईआईटी जेईई नीट की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही साथ अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो यह ऐप आप सबके लिए है। इसकी जो डाउनलोड लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करें और ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें।
हम नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं कि जो विलयन के गुणधर्म, इसके घटकों के गुणधर्म होते हैं। देखो जो लाइन पढ़ी आप, विलयन के गुणधर्म इसके घटकों के गुणधर्म होते हैं, अर्थात घटक जब विलयन बनाते हैं तो अपने गुणधर्म को नहीं खोते हैं। कहने का मतलब है कि देखो पहले जो शक्कर थी, अगर आप उसका टेस्ट देखे तो वो कैसा था, मीठा था। जब आपने शक्कर को पानी में घोल दिया तो शक्कर का आपको टेस्ट आएगा। कहने का मतलब कि शक्कर का टेस्ट आएगा और आपको जो विलयन है, सॉल्यूशन है, वो कैसा लगेगा, आपको मीठा लगेगा। ओके, विलयन के कुछ गुण जैसे घनत्व, श्यानता, पृष्ठ तनाव, हिमांक आदि विलयन के संगठन के साथ परिवर्तित होते रहते हैं। देखिए मैं आपको एक जस्ट एग्जांपल बताऊं, श्यानता बताऊं कि मान के चलो एक लीटर पानी है, आपने उसमें दस ग्राम शक्कर डाल दी, ठीक है, तो कम गाढ़ा होगा। उसके बाद आपने क्या किया कि एक लीटर पानी में सौ ग्राम शक्कर घोल दी, तो जो विलयन रहेगा वो थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। तो कहने का मतलब जो श्यानता है, श्यानता घट भी सकती है, श्यानता बढ़ भी सकती है, ठीक है। इसके बाद विलयन के प्रकार हैं, तो विलयन के प्रकार हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे ना सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों को शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे विलयन के प्रकार।